दिल्ली पॉल्यूशन और इवन पर आज भी सुनवाय करेगा NGT तुन से 64 ट्रेने लेट गुरुवार को अर्विंद केज रिवाल ने 13 से 17 नवंबर तक और इवन स्कीम लागू करने के ओडर दिये थे NGT ने गुरुवार को दिली सरकार को फटकार लगाते हुए कहा था स्मॉग जीनी का हक चीन रहा है यहां पॉल्यूशन को लेकर शनिवार को भी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल NGT सुनवाय करेगा शुक्रवार को NGT ने कहा था कि दिल्ली सरकार और इवन फॉर्मूला इस इस पर रोक लगा देंगे इस बीच दिल्ली सरकार ने रोजाना सफर करने वालों के लिए DTC और क्लास्टर बसूं मैं मुफ्ति आत्रा का एलान किया है दिल्ली में 26 मौग के चलते 64 ट्रेने लेट और दो ट्रेन के एंसाल हो गई हैं वहीं 14 है ट्रेनों का शेडूल बदला गया है बता दे की गुरुवार को अर्विंद केजरीवाल ने 13 सेकंड 17 नवंबर तक और इवन स्कीम लागू करने के ओडर दिये थे दिल्ली सरकार से और क्या कहा NGT ने NGT ने कहा जब हाला थोड़े सुधर रहे हैं तो सरकार और इवन लागू करने की कोशिश कर रही है अगर आप चाहते तो इसे थोड़ा पहले लागू कर सकते थे अब इसे लागू करने से लोगों को परिशानी होगी और इवन स्कीम तबी शुरू की गई जब हवा में गुले एलिमेंट्स का लेवल 300 पार कर गया आपने दिल्ली सरकार ने साल भके भीतर कुछ भी नहीं कि सुप्रीम कोट ने कभी भी इस स्कीम को लागू करने को नहीं कहा था एसी और एंजी टी ने 100 सेकंड ज्यादा सुझाब दिये थे ताकि पॉलिशन को रोका जा सके लेकिन आपने हमेशा और इवन का ओप्शन ही चुना दिल्ली सरकार को इस फॉर्मूला को लागू करने का स्पाष्ठी करन देना होगा एंजी टी ने दिल्ली सरकार ने पूछा आपने टू वीलर्स और महिलाओं को स्कीम से बाहर क्यों रखा पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा देनी के लिए फ्री सफर दिल्ली के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर केलाश केलोत ने ट्वीट कि और इवन के दौरान पाब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा देनी के लिए दिल्ली सरकार डी टी सी और क्लास्टर बासों में 13 रिंड 17 नवंबर के बीच रोजाना साफर करने वालों को मुफ्त यात्रा की सुविधा देगी मुख्य मंत्री केजरीवाल का कहना है कि ये क अदम लोगों को पाब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए प्रोचाहित करेगा ओफिशल डाटा के मुताबिक दिल्ट